deepak tijori बॉलीवुड का जाना माना चेहरा है, लेकिन जिस सक्सेस की तलाश में वो एक्टिंग का सपना लिए फिल्म इंडस्ट्री में आए थे, वो कभी पूरा ही ना हो सका। deepak tijori ने बॉलीवुड में करीब 50 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है, लेकिन हीरो बनने का उनका सपना कभी पूरा नहीं हो सका। अक्सर सपोर्टिंग रोल में दिखाई देने वाले दीपक ने 90 की दशक में अपना नाम कमाया। deepak tijori की पॉपुलर फिल्मों में उन्नीस सौ बानवे की फिल्म जो जीता वही सिकंदर और उन्नीस सौ अंठानवे की फिल्म गुलाम शामिल है, जिसमें उन्होंने amirkhan के साथ सपोर्टिंग रोल किया। इसके अलावा उन्होंने दिल दिल है कि मानता नहीं और अफसाना प्यार का जैसी फिल्मों में भी अभिनय किया। दीपक पहली लीड एक्टर के तौर पर फिल्म पहला नशा में आमिर कैमियो रोल में नजर आए थे। इस फिल्म में पूजा भट्ट लीड एक्ट्रेस थी। दीपक और आमिर एक दूसरे को कॉलेज के टाइम से जानते हैं और आमिर उनके सीनियर हुआ करते थे। पढ़ाई के बाद एक्टिंग में दिलचस्पी लेने वाले दीपक ने एक थिएटर ग्रुप ज्वाइन किया, जिसमें कि amirkhan, Ashutosh Gowariker, Paresh Rawal और विपुल दोषी भी मौजूद थे। इसी दौरान एक्टिंग में दोस्तों से मिली तारीफ से दीपक इस करियर में और भी गंभीर हो गए। दीपक ने एक्टिंग का फैसला तो किया, लेकिन उन्हें काम नहीं मिल रहा था। उन्होंने तीन साल तक फिल्म मेकर्स के ऑफिस के चक्कर काटे, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। इसी बीच उन्होंने सिने ब्लिट्ज फिल्म पत्रिका में एक कार्यकारी के रूप में और फिर बाद में मुंबई में होटल सीरॉक में मैनेजर के रूप में काम किया। इसके बाद amirkhan उनके लिए मददगार साबित हुए। amirkhan ने ही deepak tijori को जो जीता वही सिकंदर और गुलाम जैसी हिट फिल्में दिलाने में मदद की थी और इस बात को लेकर कभी उन्होंने डींग भी नहीं हाँकी थी। लेकिन कुछ फिल्मों में दमदार रोल निभाने वाले deepak tijori के लिए सबसे बुरा समय तब आया जब उनको पता चला कि वो किसी और की लीगल पत्नी के साथ कई सालों से रहते आ रहे हैं। जी हाँ, साल 2017 में दीपक की पत्नी शिवानी तोमर ने उन्हें अपने घर से निकाल दिया था। शिवानी के मुताबिक दीपक का दूसरी महिलाओं से अफेयर था। हालांकि जब deepak tijori अपनी पत्नी के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए उन्हें अपने काउंसलर के पास गए तो उन्हें पता चला कि शिवानी ने अपने पिछले पति को तलाक दिए बिना ही दीपक से शादी कर ली थी और शिवानी उनकी कानूनी पत्नी थी ही नहीं।